नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के मुख्य समाचारों में। दोस्तों, आज देश भर से कई बड़ी Breaking News आ रही है, जिनमें बड़ी खबर है दोस्तों की सियासी संकट के बीच कमलनाथ सरकार के 20 मंत्रियों ने दिया इस्तीफा, मंत्रिमंडल के विस्तार की योजना। तो वहीं दूसरी बड़ी खबर के अंदर आपको बताएँगे कि फिर संकट में कमलनाथ सरकार, ज्योतिरादित्य सिंधिया के समर्थक 17 कांग्रेस विधायक पहुँचे बेंगलुरु। तो वहीं पर तीसरी बड़ी खबर के अंदर आपको बताएँगे कि मध्य प्रदेश की सियासत में उलटफेर, दिल्ली में अमित शाह के घर पर भारतीय जनता पार्टी के नेताओं की बैठक, शिवराज को चुना जा सकता है विधायक दल का नेता। जी दोस्तों, आपको पूरी खबर बताएँगे। उससे पहले दोस्तों, अगर आप देश के अंदर निष्पक्ष पत्रकारिता का समर्थन करते हो तो इस वीडियो को लाइक करें और लाल बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे देश के अंदर हमारे जैसे पत्रकार जो निष्पक्ष पत्रकारिता करते हैं उनका मनोबल बढ़े और वह देश के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा निष्पक्ष पत्रकारिता करके देश की गरीब जनता, किसान, मजदूर और छात्रों की आवाज़ बन सके। आज की पहली बड़ी खबर आ रही है मध्य प्रदेश से। जी दोस्तों, सियासी संकट के बीच कमलनाथ सरकार के 20 मंत्रियों ने दिया इस्तीफा, मंत्रिमंडल के विस्तार की योजना। जी दोस्तों, मध्य प्रदेश में जारी सियासी घमासान के बीच कमलनाथ सरकार के 28 में से 20 मंत्रियों ने अपना इस्तीफा दे दिया है। बताया जा रहा है कि मंत्रिमंडल के विस्तार की योजना के तहत मंत्रियों के इस्तीफे लिए गए हैं। नाराज विधायकों को मंत्री बनाया जा सकता है और बताया जा रहा है कि आठ मंत्री अभी भी बेंगलोर में हैं। मुख्यमंत्री कमलनाथ की अध्यक्षता में सोमवार को मुख्यमंत्री निवास पर हुई मंत्रिमंडल की बैठक में मंत्रियों ने अपने सामूहिक त्यागपत्र मुख्यमंत्री को सौंपे। मंत्रियों के मुख्यमंत्री से मंत्रिमंडल के पुनर्गठन करने का अनुरोध किया और मुख्यमंत्री कमलनाथ ने सियासी संकट के बीच सोमवार को कैबिनेट की बैठक बुलाई थी। कहा जा रहा है कि मध्य प्रदेश के कुछ विधायक समेत मंत्री बेंगलोर में हैं और ये विधायक ज्योतिरादित्य सिंधिया के कैंप के बताए जा रहे हैं। समाचार एजेंसी एनआईए के मुताबिक मंगलवार शाम को कांग्रेस के विधायक दल की बैठक होनी है और कांग्रेस के उमंग सिंघार ने कहा कि उनके 20 मंत्री जो यहाँ थे उन्होंने अपना इस्तीफा दे दिया है। अब मुख्यमंत्री राज्य मंत्रिमंडल का पुनर्गठन कर सकते हैं और हम सब एक साथ हैं और सिंधिया भी कांग्रेस के साथ हैं। तो वहीं पर इसी बीच मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री कमलनाथ ने बयान में कहा कि मैं उन ताकतों को कामयाब नहीं होने दूँगा जो माफियाओं की मदद से अस्थिरता फैला रहे हैं। मेरी सबसे बड़ी ताकत मध्य प्रदेश की जनता का प्यार और भरोसा है। मैं उन ताकतों को सफल नहीं होने दूँगा जो सरकार में अस्थिरता पैदा कर रही है और ऐसी सरकार जिसे मध्य प्रदेश की जनता ने बनाया है उन्हें हटा रही है भारतीय जनता, तो मैं उन लोगों को कामयाब नहीं होने दूँगा।
आज की दूसरी बड़ी खबर भी कमलनाथ सरकार को लेकर है। जी दोस्तों, फिर संकट में है कमलनाथ सरकार। ज्योतिरादित्य सिंधिया के समर्थक सत्रह कांग्रेस विधायक बेंगलोर गए। जी दोस्तों, मध्य प्रदेश कमलनाथ सरकार एक बार फिर संकट में घिरती नजर आ रही है। बताया जा रहा है कि मध्य प्रदेश कांग्रेस के कुछ और विधायक बेंगलोर चले गए हैं और इन विधायकों की संख्या पंद्रह से सत्रह बताई जा रही है, जिनमें ज्यादातर विधायक ज्योतिरादित्य सिंधिया के खेमे में हैं। और सूत्रों के अनुसार मध्य प्रदेश कांग्रेस के छह मंत्रियों समेत सत्रह विधायक जो पूर्व सांसद ज्योतिरादित्य सिंधिया के समर्थक बताए जाते हैं, वो एक चार्टर्ड विमान से भारतीय जनता पार्टी शासित कर्नाटक के बेंगलोर में चले गए हैं। बागी कांग्रेस विधायक व अन्य जो पाला बदलने के लिए तैयार रहे हैं, उनके लिए बेंगलोर सुर्खियों में रहा है। सूत्रों के अनुसार कभी गांधी परिवार के करीबी रहे ज्योतिरादित्य सिंधिया फिलहाल दिल्ली में हैं और वो कांग्रेस एक समझौते पर बातचीत करने की कोशिश कर रही है, लेकिन फिलहाल कोई समाधान होता नजर नहीं आ रहा है। उनचास वर्षीय सिंधिया 2018 में मुख्यमंत्री पद की दौड़ से तब पिछड़ गए थे जब उन्हें केवल 23 विधायकों का ही समर्थन मिल सका था, जबकि मध्य प्रदेश में कांग्रेस की जीत में उन्होंने बड़ा योगदान दिया था और कमलनाथ मुख्यमंत्री बने थे और पार्टी की राज्य इकाई पर भी उनका नियंत्रण नहीं रहा। तब सिंधिया को पिछले साल के लोकसभा चुनाव के लिए प्रियंका गांधी वाड्रा के साथ उत्तर प्रदेश का प्रभारी बनाकर शांत करने की कोशिश की गई, लेकिन वहां कांग्रेस को बुरी तरह से हार का मुंह देखना पड़ा था। तो वहीं पर अगली बड़ी खबर के अंदर आपको बताएंगे कि मध्य प्रदेश की सियासत में उलटफेर, दिल्ली में अमित शाह के घर पर भारतीय जनता पार्टी के नेताओं की बैठक, शिवराज को चुना जा सकता है विधायक दल का नेता। जी दोस्तों, मध्य प्रदेश में चल रहे सियासी घमासान के बीच भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेताओं की केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के घर में बैठक है और इस बैठक में मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान और केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर और समेत कई अन्य भारतीय जनता पार्टी के नेता शामिल हैं। भारतीय जनता पार्टी के विशेष वरिष्ठ नेताओं की यह बैठक ऐसे समय पर हो रही है जब कहा जा रहा है कि कांग्रेस के कुछ विधायक बेंगलुरु चले गए हैं और ये विधायक ज्योतिरादित्य सिंधिया के कैंप के बताए जा रहे हैं। और इस बीच मंगलवार को भोपाल में भारतीय जनता पार्टी के विधायक दल की बैठक होनी है। कहा जा रहा है कि शिवराज सिंह चौहान को इस बैठक में विधायक दल का नेता चुना जा सकता है। इसी बीच मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री कमलनाथ ने भी कहा है कि मैं इस प्रकार के किसी भी मंसूबे को कामयाब नहीं होने दूंगा जिनके अंदर भारतीय जनता पार्टी या फिर कोई अन्य ये सोच रहे हैं कि कमलनाथ सरकार को गिरा देंगे, क्योंकि उन्हें पूरा भरोसा है कि मध्य प्रदेश की जनता उनके साथ।